जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel आपसे बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। Bhabha atomic research centre BARC की तरफ से ITI, Diploma और डिग्री कैंडिडेट के लिए परमानेंट रिक्रूटमेंट निकल के है दोस्तों, जिसके बारे में देखने वाले हैं। यहाँ पर ITI pass out candidate, diploma pass out और कुछ ऐसे सीट है जिसमें डिग्री कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में पूरी नोटिफिकेशन हम Anil Sir ITI वेबसाइट पर भी दे रखे हैं, वहां भी देख सकते हैं, ठीक है। और इसका अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन देते हैं, वहां से आके आप चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल कई सारी apprenticeship merit list result vacancy अभी अवेलेबल है, तो चैनल पर विजिट करके चेकआउट कर सकते हैं, जिसके लिए आप एलिजिबल होंगे उसका फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। अभी हम बात कर लेने वाले भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के वैकेंसी के बारे में। ये कोई कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब नहीं है, ये एक परमानेंट जॉब है जिसमें सीटें ज्यादा नहीं है, लेकिन इससे आपको अच्छी खासी आपको देखने को मिलने वाली है, ठीक है। ये परमानेंट जॉब है, इससे आपको स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग के रूप में रखा जाएगा। इसमें देखिए तो Diploma के लिए ऊपर सीटें हैं और यहाँ पर ITI के कैंडिडेट के लिए है। ITI के AC mechanic, electrician, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, machinist, turner, welder, draughtsman mechanical, assistant laboratory और एक प्लांट ऑपरेटर, ये सभी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप सीटें अलग अलग देख सकेंगे। यहाँ पर आपको देखिए मैट्रिक मिनिमम सिक्सटी परसेंट होना चाहिए और ITI के ये स्टेट से आप पास आउट होना चाहिए। आपके पास ITI का दो साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए एनटीसी, या अगर आप ITI नहीं किए हैं तो आप देखिए अगर आप अप्रेंटिसशिप भी किए हैं और दो सालों का, जैसे मैट्रिक पर भी अप्रेंटिसशिप होता है, बीएलडब्ल्यू बनारस करता है, करवाता है, अभी उसका फॉर्म भी निकला हुआ है बीएलडब्ल्यू का, तो उसका भी चेक चेकआउट कर सकते हैं। दो साल का जो अप्रेंटिसशिप किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर ITI नहीं किया है मैट्रिक के, के बाद अप्रेंटिसशिप कर ले वो भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए एनटीसी सर्टिफिकेट ऑफ वन ईयर, और अगर आपके पास मैट्रिक के बाद एक साल का अप्रेंटिसशिप आपने किया, तो अगर आपने एक साल का अप्रेंटिसशिप किया है तो एक साल का एक्सपीरियंस अगर आप लगा देते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए योग्य हो जाते हैं। चौथा देखिए NTC of one year duration plus NAC is minimum one year duration under apprenticeship. देखिए अगर कोई एक साल वाला ट्रेड फॉर्म भरता है, जो जिनका ITI जो एक साल का होता है, तो उनको एक साल का एक्सपीरियंस कह सकता है जरूर पड़ेगी, ठीक है। ये सॉरी एक साल का ड्यूरेशन का अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट जरूरी है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आगे की बात करें, यहाँ पे आपको 2.9 ड्रॉटमैन के लिए ITI मैट्रिक में 60% होना चाहिए और उनके पास ड्रॉटमैन मैकेनिकल का ITI का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। लेबोरेटरी असिस्टेंट की बात करें तो matric pass out candidate apply कर सकते हैं। यहाँ पे मैट्रिक 60% के साथ और ट्रेड सर्टिफिकेट जो कि लेबोरेटरी असिस्टेंट का ट्रेड सर्टिफिकेट है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। प्लांट ऑपरेटर में higher senior senior secondary twelfth pass out candidate जो कि साइंस से फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ से पढ़ाई की है और उनका ट्वेल्थ में सिक्सटी परसेंट आया है तो वो भी अपना इसे प्लांट ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो एज आपको स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग वन में अठारह से चौबीस और जो दो है जिसमें अठारह से बाईस देखने को मिलेगा। दो मतलब ITI वाले और ये Diploma वाले कैंडिडेट है, ठीक है। तो अगर आप ITI वाले हैं तो अठारह से बाईस साल तक आपका एज होना चाहिए। आपको देखिए यहाँ पे पहले तो आपको यह फिजिकल स्टैंडर्ड आपकी हाइट एक सौ साठ होनी चाहिए सेंटीमीटर, वेट आपका जो वजन चाहिए मिनिमम पैंतालीस दशमलव पांच किलोग्राम होना चाहिए। यहाँ पर शुरुआत है आपको दो साल का ट्रेनिंग दिया जाएगा, ट्रेनिंग के बाद आपको परमानेंट कर दे, ये परमानेंट पक्का होगा। ये पहले शुरुआत है ट्रेनिंग कराया जाता है, ट्रेनिंग दो साल का होता है जिसमें आपको एक पहले साल दस हजार पाँच सौ मिलता है, दूसरे हजार दूसरे साल बारह हजार पाँच सौ मिलता है, दोनों अलग अलग मिलता है। परमानेंट होने पे बहुत सारे बच्चों का कहना है जो ज्वाइन किया वो कहते हैं तो चौबीस हजार पच्चीस हजार आपको सैलरी देखने को मिल सकता है, ठीक है। जो परमानेंट जॉब है इसके बाद दो साल कंप्लीट होने के बाद होगा। तो सिलेक्शन का जो मेथड होगा रिटन एग्जाम होगा जिसमें चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा और तीन mark for each correct answer और तीन नंबर प्रत्येक सही आंसर पे आपको देखने को मिलेगा। एक नंबर आपका कट जाएगा प्रत्येक एक गलत आंसर पे, और आप एक गलत करते हैं तो आपका एक, एक नंबर चला जाएगा। The syllabus said examination will based on subject of, आपका जो सब्जेक्ट है उसके आधार पर आपका यहाँ पे एग्जाम भी होने वाला है। यहाँ पे देखिए स्टाइपेंडरी टू यानी कि आईटी वाले के लिए देखिएगा तो फिफ्टी क्वेश्चन रहने वाले हैं, जिससे सबसे पहला तो प्री एग्जाम होगा स्टाइपेंडरी टू के लिए, जिसपे आपको ट्वेंटी मैथ, बीस नंबर आप, बीस क्वेश्चन आपका साइंस और दस क्वेश्चन आपके रहेंगे जनरल अवेयरनेस से रहेंगे। ये पहला टेस्ट है, पहला और ये क्लियर कर लेते हैं। इसमें निगेटिव मार्किंग है और ये चालीस परसेंट होना चाहिए जनरल को और तीस परसेंट रिजर्व कैंडिडेट जो ओबीसी एस सी एस टी है उन सभी को, ठीक है। यहाँ पे एडवांस टेस्ट की बात करें तो स्टेज वन है यहाँ पर, और यहाँ पे फिर जो all candidate screen in stage one, जो स्टेज वन पास कर जाते हैं वो स्टेज टू में जाएंगे, जो एडवांस टेस्ट होगा जिसमें पचास एमसीक्यू टेस्ट रहेंगे, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव रहेगा और ये दो घंटे का एग्जाम होगा, तीन मार्क्स आपको एक नंबर, एक क्वेश्चन, तीन marks award for each correct answer, एक क्वेश्चन सही होगा तो उसे तीन नंबर मिलेंगे और एक नंबर आपके काट लिए जाएंगे प्रत्येक गलत आंसर पर। इसके लिए क्वालिफाइंग मार्क्स आपको तीस परसेंट मिनिमम लाने हुए जनरल को और ओबीसी एस सी एस टी को बीस परसेंट भी लाते हैं तो वो सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे merit list of candidate will prepare after, जो मेरिट लिस्ट बनेगा stage two based upon the score obtained stage two, जो स्टेज टू में आपने जो क्लियर किया हो, जो स्टेज टू के एग्जाम में आपने जो भी पास किया, जो स्किल टेस्ट हुआ और वो पास किया, तो उसी के आधार पर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनता है, ठीक है।
और इसको अच्छे से पढ़ लेना है। स्टेज थ्री आपका स्किल टेस्ट है। स्किल टेस्ट आपका स्किल संबंधित सवाल पूछे जाएंगे, आपको टूल्स हो गया या मशीनरीज के बारे में पूछा जाएगा कि कैसे काम करता है, इसका उपयोग क्या है, लाभ हानि पूछा जा सकता है। यहाँ पे देखिए आप, आपको जो एस्टिमेट आपको जो सैलरी रहेगी यहाँ पे पच्चीस हजार है लेवल फोर का, लेवल थ्री में इक्कीस हजार सात सौ और जो यहाँ पे ग्रुप बी की जो वैकेंसी थी वो चौवालीस हजार नौ सौ कैंडिडेट यहाँ पर जाके यहाँ पे ज्वाइन करने वाले हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो हेल्पफुल हुई होगी। यहाँ पे जाके आप चेकआउट और भी कर सकते हैं, यहाँ पे सारी जानकारी भी दी गई है। ठीक है, यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं, इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और आप सभी का फॉर्म भराना शुरू हो चुका है। फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है यहाँ पे देख पाएगा, फॉर्म भरने का डेट है आपको तीस अप्रैल लास्ट डेट है। तीस अप्रैल तक इस फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, बहुत जल्द आपका इसका फॉर्म भरने का लिंक भी आपको देखने को मिल जाए चैनल पे। तो चैनल पे विजिट कर लिए, देखते रहिए Anil Sir ITI YouTube channel. और वेबसाइट पर तो आपको सभी अपडेट्स मिल ही जाते हैं, तो वेबसाइट पर रेगुलर आपको विजिट करते रहना है। यहाँ पे बेल आइकन दिखाई देगा, बेल पे क्लिक करके अपना सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे कोई भी नोटिस अपलोड करे आपको मोबाइल में फर्स्ट स्क्रीन पे आपको दिखाई देने लगेगा। ठीक है, मिलता है अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों शेयर कर दीजिए।